Hello my dear student, I am your teacher from your Sumit Singh convent school. मेरे प्यारे बच्चों, आप सभी कैसे हैं? आप सभी ठीक ही होंगे और घर पर पढ़ाई कर रहे होंगे डेली के डेली, सारे वीडियोस देख रहे होंगे। और ये जैसे आपकी बुक पढ़ाया जा रहा है आपको, यहाँ पर इधर देखिए फ़र्स्ट चैप्टर ये पोएम थी आपको मैंने पढ़ा दिया। और इधर के सारे सवाल जो है सॉरी सारे क्वेश्चन आंसर्स मैंने करवा दिए हैं इधर और इधर भी जितना हो सका है मैंने सारा करवा दिया था और आपको मैंने कौन सी प्रार्थना होती है, एक प्रार्थना आपको पेज में लिखने के लिए दिया था तो आप ज़रूर लिखे होंगे, मेरे प्यारे बच्चे जो हैं वो सभी ज़रूर कर रहे होंगे। तो ये आपका आज मैं सेकेंड चैप्टर पढ़ाऊँगी ये आपके बुक का तो हिंदी की किताब का क्लास सेकेंड की सेकेंड सेकेंड चैप्टर है ये ईमानदार लकड़हारा। तो चलिए ईमानदार लकड़हारा के बारे में कुछ पढ़ते हैं कि क्या ईमानदार लकड़हारा मीन्स जो लकड़हारा होता है, जो लकड़ी काटने वाला होता है, उसको क्या बोलते हैं? लकड़हारा बोलते हैं। तो वो बहुत ही ईमानदार है, बहुत सच्चा है। तो चलिए उसके बारे में पढ़ते हैं। इसका मतलब है कि लकड़ी काटने वाला ईमानदार ईमानदार जो है वो बहुत ही, लकड़ी काटने वाला जो है वो बहुत ही ईमानदार है। तो चलिए पढ़ते हैं इसको। किसी गाँव में एक गरीब लकड़हारा रहता था। कोई गाँव है, वहाँ पर एक गरीब लकड़हारा, एक गरीब लकड़ी काटने वाला रहता था। वह प्रतिदिन जंगल में लकड़ी काट कर लाता था। वो डेली के डेली जंगल में जाता था और लकड़ी काट करके लाता था। अपने घर पर लकड़ी को काट करके जंगल में जा करके बहुत ही मेहनत करके लकड़ी को काट करके लाता था और उन्हें बेचकर अपने परिवार का भरण पोषण करता था। तो वो उन लकड़ियों को बेच करके वो अपने परिवार को दो वक्त की रोटी खाना दिलाता था। जो भी पैसे मिलते थे उससे ही से ही उनका गुजारा चलता था। वो अपने घर का गुजारा करते थे। तो एक दिन वह नदी के किनारे एक पेड़ से लकड़ी काट रहा था। एक नद, एक दिन एक दिन की बात है, वह नदी के किनारे कोई पेड़ था, जैसे कि आप ये फिगर में देख रहे हैं, नदी के किनारे एक पेड़ है। तो वहाँ पर वो पेड़ जो है पेड़ से लकड़ी काट रहा था, उसकी कुछ डालियाँ काट रहा था। अचानक उसके हाथ से कुल्हाड़ी छूट कर नदी में गिर गई। आ, मतलब अचानक ऐसा हुआ कि उसके हाथ से कुल्हाड़ी छूटी और छूट करके कहाँ गिर गई? नदी में, नदी के अंदर गिर गई। नदी बहुत गहरी थी। नदी की गहराई जो है वो अंदर की जो गहराई है वो बहुत ही गहरी थी। गहराई उसकी ज़्यादा थी, काफ़ी पानी भरा हुआ था उसमें। बेचारा लकड़हारा निराश होकर नदी के किनारे बैठकर रोने लगा। अब वो सोचा कि मैं नदी में कैसे जाऊँगा जाऊँगा तो मैं खुद ही इसमें डूब मरूँगा। तो वो जो है इस कारण निराश होकर के दुखी होकर के किनारे, नदी के किनारे वहीं बैठकर रोने लगा और सोचने लगा कि अब कैसे मैं लकड़ी काटूँगा, कैसे मेरे घर का गुजारा होगा, ये सब इत्यादि उसके दिमाग में चलने लगा कि अब क्या होगा। सो वो बैठकर ऐसा सोचता है तो वो रोने लगता है। उसके पास दूसरी कुल्हाड़ी नहीं थी और उसके पास दूसरी भी कुल्हाड़ी नहीं थी। कुल्हाड़ी एक यंत्र होता है जिससे लकड़ी काटी जाती है, इसे आगे के उसके धार होते हैं, आपने देखी होगी कुल्हाड़ी अक्सर सभी के घरों में होती हैं। तो उसके पास ऐसी दूसरी भी कुल्हाड़ी कोई नहीं थी जिसके वो घर से ले जाके ले आके उसको काट ले फिर से लकड़ियाँ। और नई कुल्हाड़ी खरीदने के लिए उसके पास पैसे भी नहीं थे। जैसा कि आपने पढ़ा कि यहाँ पर वो गरीब था, बहुत ही गरीब था, दीन था, दुखी था, तो उसके पास एक्स्ट्रा पैसे भी नहीं थे, ज़्यादा पैसे भी नहीं थे कि वो पैसे लेकर के दूसरी नई कुल्हाड़ी खरीद लें। So my dear student, second video में मैं आपका सेकंड पैराग्राफ पढ़ाऊंगी, तो आप फर्स्ट वीडियो इसको पढ़िए और सेकंड वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि आगे की लाइंस मैं उसमें बताऊंगी।